कोई स्ट्रेट लाइन किसी circle को कब टच करती है बच्चों? जब circle के सेंटर से उस लाइन पर ड्रॉप किए गए परपेंडिकुलर की लेंथ बच्चों circle की रेडियस के इक्वल हो। सपोज कीजिए साहब circle का सेंटर सी है और circle के सेंटर से जब उस स्ट्रेट लाइन पर आपने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया और फुट ऑफ परपेंडिकुलर आया बच्चों एम पर, तो अगर सी एम की वैल्यू यानी कि इस परपेंडिकुलर की लेंथ की वैल्यू बच्चों अगर रेडियस के इक्वल आती है तो हम कहते हैं लाइन circle को टच करती है। या तो आप यूँ कह लीजिए या फिर यूँ कह लीजिए साहब कि जब लाइन की इक्वेशन और circle की इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करते हैं और सॉल्व करने पर डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू जीरो आती है तो हम कहते हैं साहब की जो लाइन है वो circle को टच करती है। और ये जो सेकंड वाली जो मेथड है या सेकंड वाली जो अप्रोच है बच्चों, मैं आपको बता चुका हूँ कि ये जनरलाइज्ड अप्रोच है, क्योंकि circle हो, parabola हो या फिर ellipse हो या हाइपरबोला हो या कोई और कर्व हो बच्चों, जब भी कभी किन्हीं दो कर्व की इक्वेशंस को आप साइमल्टेनियसली सॉल्व कर रहे हैं और यदि वो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है जिसका डिस्क्रिमिनेंट जीरो आ रहा है बच्चों, तो निश्चित बात है कि वो दोनों कर्व, जैसे यहाँ पर लाइन और circle दोनों एक दूसरे को बच्चों टच करेंगे। और हम लोग देख चुके हैं जब हम लोग y equals to m x plus c और x square plus y square is equals to a square को एक साथ में सॉल्व करते हैं तो उस स्थिति में हमारे पास में जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनकर आती है वो आती है बच्चों one plus m square into x square plus two m c into x plus c square minus a square is equals to साहब जीरो। और इस इक्वेशन का जो डिस्क्रिमिनेंट आता है बच्चों वो आप लोग देख चुके हैं, वो क्या आता है, four times of a square into one plus m square minus c square, ये इसका डिस्क्रिमिनेंट है। अब यदि बच्चों डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू जीरो हो जाए then we will say that line is touching the circle. और उस स्थिति में बच्चों आप लोग ये देख चुके हैं कि सी स्क्वायर is equal to आता है a square into one plus m square. Either you say this और you can say बच्चों की mod c is equal to a और under the root of one plus m square, और you say c is equal to plus minus a under the root of one plus m square. कहने का मतलब यह है बच्चों कि अगर y equals to m x plus c में c की वैल्यू कुछ ऐसी हो जाए तो लाइन जो है बच्चों वो गिवन circle को टच करेगी। मैं दूसरी भाषा में यह कह सकता हूं कि y equals to m x plus minus a under the root of one plus m square touches this circle. किस circle को टच करेगी बच्चों? ये जो लाइन है वो आ, इस circle को टच करेगी। भाई पहले आपने condition निकाली कि ये लाइन कब circle को टच करेगी।
condition ये आ चुकी। अब अगर मैं इस इक्वेशन में सी की जगह ये रख दूं तो मैं कहूंगा कि ये जो स्ट्रेट लाइन मेरे पास में आई है बच्चों, ये इस circle को टच करेगी for every value of m, m की हर वैल्यू के लिए, एम की वैल्यू कुछ भी हो, for any real value of m ये जो circle लाइन है बच्चों वो circle को टच करेगी। क्योंकि आप इन दोनों की इक्वेशन को जब भी सॉल्व करेंगे तो डिस्क्रिमिनेंट जीरो ही आएगा, इररिलेवेंट की एम की वैल्यू क्या है। जब आप इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो डिस्क्रिमिनेंट जीरो ही आना है, या यूं कहा जाए कि सेंटर से इस लाइन पर अगर परपेंडिकुलर की लेंथ निकालेंगे तो वो हमेशा रेडियस के बराबर ही आनी है, इररिस्पेक्टिव कि एम की वैल्यू क्या है। मतलब एम की हर रियल वैल्यू के लिए ये जो लाइन है बच्चों वो इस circle को टच करेगी। अब बात यह आती है बच्चों, यहाँ पर एक दिमाग में प्रश्न उठता है कि सर यहाँ पर प्लस माइनस दो क्यों आ रहा है, दो वैल्यू जो है यहाँ पर एक प्लस लेकर भी आ रहा है और एक माइनस लेकर आ रहा है, तो ऐसी दो लाइंस क्यों आ रही हैं, ऐसा क्यों हो रहा है बच्चों, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए यहाँ पर एक्चुअली एक इक्वेशन नहीं बच्चों, ये दो इक्वेशन है। एक इक्वेशन आ रही है लाइन की ये, और दूसरी इक्वेशन आ रही है लाइन की बच्चों ये। लाइन की एक इक्वेशन क्या आ रही है, y equals to m x plus a under the root of one plus m square, और लाइन की दूसरी इक्वेशन क्या आ रही है बच्चों, y equals to m x minus a into under the root of one plus m square. ये वाली जो लाइन है या ये वाली जो लाइन है, ये दोनों ही लाइंस बच्चों circle को टच कर रही हैं। और यहाँ पर यदि आप इन दोनों लाइंस पर ध्यान दें बच्चों, तो दोनों ही लाइन का जो स्लोप है या दोनों ही लाइन की जो ग्रेडियंट है बच्चों, अगर हम दोनों में से किसी भी लाइन के बारे में बात करें, दोनों की ग्रेडियंट m है। अब अगर कोई दो लाइंस की ग्रेडियंट सेम होती है तो इसका मतलब ये होता है साहब कि वो दोनों लाइंस एक दूसरे के पैरेलल हैं। अब condition ये है साहब कि ये दोनों लाइन circle पर टेंजेंट भी हैं, और condition ये भी है साहब कि ये दोनों लाइंस एक दूसरे के पैरेलल भी हैं। तो इसका मतलब ये होगा साहब कि एक लाइन ऐसी बनेगी और एक लाइन ऐसी बनेगी। अर्थात मैं यूं कह सकता हूं कि I can draw two parallel tangents on a given circle. मैं किसी भी circle पर बच्चों दो पैरेलल टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकता हूं। I can draw two parallel tangents on any given circle बच्चों, जो आप पहले भी देख चुके हैं। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो दोनों पैरेलल टेंजेंट्स आती हैं वो डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट्स पर आती हैं। हम लोगों ने इन दोनों के बीच के डिस्टेंस से रिलेटेड एक प्रॉब्लम करी हुई है बच्चों। सो, कुल मिलाकर क्या देखा हमने बच्चों, ये लाइन इस circle को टच करेगी जब ये हो, मतलब ये लाइन बच्चों circle को हमेशा टच करेगी। और यहाँ पर सेम ग्रेडियंट की दो लाइंस आ रही हैं, इसका मतलब ये है कि ये दोनों लाइंस एक दूसरे के पैरेलल हैं, और चूंकि ये circle पर टेंजेंट है मतलब कुछ ऐसी पिक्चर बनेगी। तो साहब यहाँ पर हमारे पास में for a given gradient there may be two tangents, or you can say you people can draw two parallel tangents on a given circle and that those two tangents will be at the diametrically opposite points. और जिन पॉइंट्स पर बच्चों ये टच करती हैं, जिन पॉइंट्स पर बच्चों ये टच करती हैं वो पॉइंट कहलाता है पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट।
जैसे यहाँ पर एक पॉइंट ये आया सपोज कीजिए और एक पॉइंट ये आया सपोज कीजिए, P और P डैश सपोज कीजिए। सो ये जो P और P डैश है बच्चों, इन्हें हम लोग क्या कहेंगे, P एंड P डैश को हम लोग कलेक्टिवली कहते हैं बच्चों पॉइंट्स, पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट। एक टेंजेंट, भाई नेचुरल सी बात है, एक टेंजेंट पॉइंट P पर टच करेगी और एक टेंजेंट पॉइंट P डैश पर टच करेगी। One tangent will touch the circle at point P, another tangent will touch the circle at point P dash. तो ये जो दोनों पॉइंट्स हैं बच्चों वो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट कहलाएंगे और पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट की वैल्यू अब हमें फाइंड आउट करनी है। अब हमें किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है बच्चों, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट की। तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या होगा बच्चों, आ, उस बारे में बात की जाए तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आपको याद दिलाऊं बच्चों, एज सच हम लोगों ने वो भी देखा हुआ है, मैं जो है इसे मिटा दूंगा बच्चों। ये तो हमने condition देखी कि साहब circle को लाइन कब टच करेगी। पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट अगर आपको ध्यान हो बच्चों, आप लोग निकाल चुके हैं, उसमें x की वैल्यू क्या आती थी, x की वैल्यू आती थी बच्चों minus m into c upon one plus m square, ये आती थी। और उससे फिर आपके पास में जो x की वैल्यू आई थी उसे आपने y में रखा, y equals to m x plus c में, circle की इक्वेशन में मत रखिए, लाइन की इक्वेशन में रखिए, मैं बहुत अच्छी तरीके से आपको समझा चुका हूँ। तो अब यहाँ पर से बच्चों y equals to m x plus c में अगर आप ये रख देंगे तो y की वैल्यू क्या आएगी, minus m square c upon one plus m square. और उससे आपके पास में एक मिनट, मैं अगर x की जगह पे क्या रखता हूँ, minus m into c upon one plus m square plus c, और इसे आप सॉल्व करेंगे तो माइनस एम स्क्वायर सी, मतलब कुल मिलाकर क्या आ रहा था बच्चों, c upon one plus m square. आप में से कई लोगों को शायद ये याद होगा, मैं थोड़ा धुंधला धुंधला सा याद आ रहा था इसलिए मैंने लिख दिया, मैंने सॉल्व करके देख लिया बच्चों। सो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो आता था बच्चों वो ये आता था minus m c upon one plus m square और c upon one plus m square, ये ये आपके पास में बच्चों पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आता था। अब चूंकि यहाँ पर c की दो वैल्यूज पॉसिबल हैं, भाई पहला केस मैं लेता हूं जब c की वैल्यू, जब c की वैल्यू बच्चों, अ, plus a into under the root of one plus m square है। अगर c की वैल्यू बच्चों plus a into under the root of one plus m square लेता हूं तो रखिए, चलिए, तो उस केस में टेंजेंट की इक्वेशन आएगी बच्चों y equals to m x plus under the root of one plus m square, बाहर a है ही सही बच्चों, तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट ये आ चुकी है। और पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकालने के लिए बच्चों आप c की वैल्यू यहाँ रख दीजिए तो माइनस एम और c की वैल्यू कितनी बच्चों a into under the root of one plus m square और अपॉन में वन प्लस एम स्क्वायर है ही सही, और यहाँ पर c की वैल्यू है बच्चों a into under the root of one plus m square और अपॉन में क्या बच्चों वन प्लस एम स्क्वायर, और इसे आप सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा बच्चों minus m a upon under the root of one plus m square, और यहाँ से क्या आएगा बच्चों a upon under the root of one plus m square.
तो ये बच्चों आपके पास में पॉइंट ऑफ कांटेक्ट आ गया। भाई आपने सी की वैल्यू क्या रखी, प्लस ए। तो अब ये देखिए ए तो रहा ही, लेकिन root one plus m square से यहाँ पर वन प्लस एम स्क्वायर चला जाएगा तो root one plus m square बचेगा। भाई आपने root one plus m square है और यहाँ पर वन प्लस एम स्क्वायर है तो ये इससे कैंसिल होकर ये बचेगा, लाइक वाइज यहाँ पर ये बचेगा। तो ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आया बच्चों पहला केस। और दूसरा केस जो है बच्चों वो मैं यहाँ लिखे लेता हूँ, यदि सी की वैल्यू बच्चों, यदि सी की वैल्यू जो है वो minus a into one plus m square हो तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या होगी, y equals to m x minus a into under the root of one plus m square. और अब अगर मैं c की जगह पर रखता हूं बच्चों ये, तो मुझे क्या मिलेगा, minus m c, minus m c और c की वैल्यू है minus of a into one plus m square का रूट और अपॉन में वन प्लस एम स्क्वायर, और क्या साथ में बच्चों minus a under the root of one plus m square और अपॉन में भी वन प्लस एम स्क्वायर, ये कुछ आएगा, ऐसी कुछ पिक्चर बनेगी आपके पास। और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा बच्चों, माइनस माइनस जो है वो प्लस हो जाएगा और root one plus m square से वन प्लस एम स्क्वायर जाएगा तो इस तरह से क्या आएगा बच्चों, यहाँ पर आ जाएगा आपके पास में m a upon root of one plus m square और माइनस ए इंटू अपॉन में one plus m square. So ये आपके पास में बच्चों पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आया। ऑब्वियसली दो टेंजेंट है तो दो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आएंगे, एक टेंजेंट के तो दो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट हो नहीं सकते भाई। अगर एक टेंजेंट के दो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आ गए तो फिर वो टेंजेंट थोड़ी ना कहलाएगी। टेंजेंट तो क्या होती है, जो एक पॉइंट पर टच करते हुए आगे निकल जाए। तो यहाँ पर तो एक ही पॉइंट पर टच करना चाहिए, तो ऑब्वियसली बात है एक टेंजेंट इस पॉइंट पर, ये वाली टेंजेंट जो है बच्चों इस पॉइंट पर टच करेगी और ये वाली जो टेंजेंट है बच्चों वो इस वाले पॉइंट पर टच करेगी। तो ये पहले तो हमने condition देखी साहब कि कब ये लाइन इस circle को टच करेगी, उसकी condition ये है, मतलब ये लाइन circle पर टेंजेंट हो गई। तो ये जो भी कुछ लिखा है बच्चों इससे ज़रूर नोट डाउन कर लीजिए। अब मैं आगे बढ़ता हूँ। तो हमने कुल मिलाकर क्या देखा, हमने कुल मिलाकर ये देखा साहब कि y equals to m x plus minus a under the root of one plus m square हमेशा इस circle को टच करेगी, ये हमेशा इस circle को टच करेगी, एक बात। और दूसरी बात, जो पॉइंट्स ऑफ कांटेक्ट आएंगे बच्चों वो क्या आएंगे, minus plus m a upon under the root of one plus m square और plus minus a upon under the root of one plus m square.
ये आपके पास में आ रहा है बच्चों। भाई पॉइंट ऑफ कांटेक्ट जो था वो क्या आया था, यहाँ से आपने निकाला था minus M C upon one plus M square था, फिर आपने y equals to M x plus c में रखा था, m इंटू एक्स की value minus M C upon one plus m square plus c solve किया था तो माइनस एम स्क्वायर सी से plus m square c cancel होकर ये आया था। और फिर बाद में आपने सी की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी, सी की वैल्यू आपने सब्सटीट्यूट कर दी तो, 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 आ, ये आया। और फिर बाद में आपने पॉइंट ऑफ कांटेक्ट जो निकाले थे तो वो आपने यहाँ रखे minus M C upon one plus m square और C upon one plus m square, और सी की वैल्यू क्या, एक बार आपने ये रखी, ये रखी तो इस तरह से आया, और एक बार फिर आपने माइनस वाली रखी तो कुछ ऐसा आ चुका। इस तरीके से आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसका मतलब क्या, अगर इधर माइनस लेंगे तो इधर प्लस और इधर माइनस प्लस लेंगे तो इधर माइनस। देखिए जब आपने यहाँ पर प्लस लिया, जब यहाँ पर प्लस लिया तो यहाँ माइनस और यहाँ प्लस, और जब यहाँ माइनस लिया तो यहाँ प्लस और यहाँ पर माइनस। तो इस तरीके से हमारे पास में ये आ चुका बच्चों। इसी पर बेस्ड हम कुछ एक सम्स करते हैं। पहले तो अगर अभी भी नोट डाउन नहीं किया हो तो नोट डाउन कर लीजिए, वैसे मैं पहले भी बोल चुका हूं आपको बच्चों। चलिए, हमें एक, अ, condition यहाँ पर बोला है बच्चों कि find that condition for which this line, find that condition for which this line touches this circle. वो condition बताइए जिसके लिए ये लाइन इस circle को टच करती है। वीडियो को रोक कर कीजिए बच्चों, वो condition बताइए जिसके लिए लाइन इस circle को टच करती है। तो आप यहाँ पर बच्चों एक तरीके से नहीं, आप दो तीन तरीके से कर सकते हैं। भाई पहला तरीका आपके पास में क्या है कि आप circle के सेंटर से डिस्टेंस निकाल लीजिए और उसे रेडियस के इक्वल कर दीजिए। चलिए मैं वही करता हूँ। भाई circle का सेंटर यहाँ पर जीरो जीरो है और circle की रेडियस यहाँ पर ए है, तो circle के सेंटर से डिस्टेंस निकालिए और लाइंस की किसी भी किसी पॉइंट से डिस्टेंस निकालने के लिए एक्स की जगह पर एक्स, वाई की जगह पर वाई और अपॉन में under the root of L square plus M square. ये सेंटर और डिस्टेंस को अपने रेडियस के इक्वल कर दिया और उस बेसिस पर बच्चों एन की वैल्यू आ जाएगी plus minus a into under the root of L square plus M square. So this is that condition. भाई मॉड हटाएंगे तो प्लस माइनस लगाएंगे, तो ये वो condition हो गई, सेंटर से डिस्टेंस रेडियस के इक्वल कर दी गई। लेकिन ये तरीका मैं फिर बोल रहा हूँ बच्चों, ये तरीका केवल तब ही लगेगा जब circle हो, क्योंकि circle में सेंटर जैसी कोई चीज़ होती है, सेंटर से डिस्टेंस हमेशा रेडियस के इक्वल होती है। ये आगे चल के आप लोगों के लिए नहीं लग पाएगा। लेकिन दूसरा तरीका ये है कि आप दोनों की इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लो। और सॉल्व करने के लिए काम कीजिए बच्चों, जो आपके पास में लाइन की इक्वेशन है m y is equal to minus L x minus N. भाई मैंने यहाँ से y की वैल्यू निकालता हूँ, m y is equal to minus L x minus N हो चुका। अब उसके बाद में बच्चों y इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, minus L x plus N upon M. भाई मैंने क्या करा, माइनस साइन को कॉमन निकाल दिया। इन दोनों में से मैंने माइनस साइन को कॉमन निकाला, L x plus N upon M आ चुका। और उसके बाद में circle की इक्वेशन क्या है, x square plus y square, और y है बच्चों ये x square plus y square is equal to a square, ये है भाई x square plus y square is equal to a square. अब आप इस इक्वेशन को आराम से इत्मीनान से सॉल्व कर लीजिए और इसका डिस्क्रिमिनेंट निकाल कर देखिए। डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कीजिए क्योंकि condition पूछी है आपसे कि कब ये लाइन इसको टच करती है, तो ये आपके पास में आ जाएगा। डिस्क्रिमिनेंट को जीरो करना है वो मेरे ख्याल से कोई बड़ा काम नहीं है, डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर सकते हैं। चलिए मैं वो भी करके देता हूँ आपको, मैं इस पहले सम में तो करके देता हूँ बच्चों, m square plus l square into x square और plus two L N x आ जाएगा और plus n square minus m square a square is equal to zero. मेरे ख्याल से यही आना चाहिए क्योंकि एम स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, m square plus l square x square plus twice l n x, बिल्कुल ठीक है, और प्लस एन स्क्वायर आएगा और उधर मल्टीप्लाई कर देंगे ये आ जाएगा। अब इसका डिस्क्रिमिनेंट जो कि होगा b square minus four times of a c minus four times of a c, that you think that should be equal to zero. अब उसके बाद में बच्चों टू का स्क्वायर फोर आएगा, उससे मैं बाहर निकाल देता हूँ, बचेगा क्या एल स्क्वायर एन स्क्वायर, और यहाँ पर बच्चों एम स्क्वायर एन स्क्वायर, और यहाँ पर बच्चों माइनस माइनस प्लस हो जाएगा m to the power four a square minus l square n square plus l square m square a square और इक्वल्स टू जीरो। अभी कुछ कैंसिल हो रहा है, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए। और, अ, नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा बच्चों, मुझे तो अगर एन स्क्वायर की वैल्यू के बारे में काम करना हो तो मैं इसमें से, अच्छा एम स्क्वायर एन स्क्वायर यहाँ पर भी है, अ, अ, आप एक काम करें, ये जो पूरा एक्सप्रेशन आया फोर तो चलिए डिवाइड हो जाएगा, और इस पूरे में से मैं अगर एम स्क्वायर कॉमन निकाल दूं तो बचेगा बच्चों माइनस एन स्क्वायर, और यहाँ बचेगा बच्चों एम स्क्वायर ए स्क्वायर, और वहाँ बचेगा बच्चों l square a square is equal to zero. अब यहाँ पर ये एक्चुअली मानकर चल रहे हैं कि एल एम या एन इन तीनों में से कोई भी जीरो नहीं है, neither L nor M nor N is zero. तो अब अगर ये जीरो, भाई इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो कब होगा, इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो तब होगा जब ये जीरो हो या फिर ये जीरो हो। मैंने इसे जीरो कर दिया, इसे जीरो कर दूंगा तो बच्चों एम स्क्वायर कॉमन निकाल, एक मिनट, ए स्क्वायर कॉमन निकाल दूंगा तो बचेगा l square plus m square minus n square R H S पे चला जाएगा तो प्लस हो जाएगा। और उसके बाद में बच्चों यदि आपने स्क्वायर को हटाकर मॉड ले लिया तो आप प्लस माइनस लगा देंगे या इस तरह से कुछ आपके पास में आ जाएगा, तो वही condition आएगी। मैं आपने दोनों की इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर दिया।
तो ये दो तरीके तो हम लोग जानते ही हैं, लेकिन अब चूंकि यहाँ पर बच्चों हम लोग थोड़ा सा आसान तरीका अपना सकते हैं, हम लोग ये सारी अप्रोच अपनाएं, अननेसेसरी हम लोग हमारा टाइम वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमने जो condition अभी थोड़ी देर पहले निकाली थी बच्चों कि कोई लाइन circle को टच करती है, तो वो हमने इस standard equation x square plus y square equals to a square के लिए की थी, और बाई चांस यहाँ पर वही पिक्चर है। मैं क्या कह रहा हूँ मैं आपको अभी समझाता हूँ। देखिए बच्चों, आपके पास में जो लाइन की इक्वेशन है उसे मैं ऐसा लिख सकता हूं, और उसके बाद में बच्चों यदि मैं m से डिवाइड कर दूं, यदि मैं इस इक्वेशन को m से डिवाइड कर देता हूं तो ऐसी ही कुछ इक्वेशन बनकर आएगी। बच्चों एम वाई को आपने एक तरफ रखा, माइनस एल एक्स और माइनस एन को आप आर एच एस पे ले गए, एम वाई को आपने एक तरफ रखा, माइनस एल एक्स और माइनस एन को आप आर एच एस पे ले गए, ले गए, आपके पास में ये इक्वेशन बनी। अब आप एक काम कीजिए बच्चों, इसे y equals to m x plus c से कंपेयर कीजिए। You just compare this equation with the standard equation y equals to mx plus c. Y equals to mx plus c से अगर मैं कंपेयर करूंगा then what I will find कि m की वैल्यू जो होगी वो होगी बच्चों माइनस एल अपॉन एम और c की वैल्यू होगी माइनस एन अपॉन एम। आप क्या कीजिए, आपको जो गिवन लाइन थी आप उसे y equals to m x plus c से कंपेयर कर लीजिए। मैं इसे y को एक तरफ रख के बाकी सबको एक तरफ ले गया, फिर मैंने ग्रेडियंट इंटरसेप्ट वाली फॉर्म में चेंज कर दिया। अब आप कंपेयर कर लेते हैं, आपके पास में ये आ गया। अब y equals to m x plus c उस circle को टच कब करेगी, जब c बराबर क्या हो बच्चों, plus minus a under the root of one plus m square. As such हम लोग जब y equals to m x plus c लिखते हैं तो m और c को हम लोग स्मॉल लिखा करते हैं, लेकिन यहाँ पर चूंकि प्रॉब्लम में ऑलरेडी एक स्मॉल m दे रखा था ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, इसलिए मैंने उसको कैपिटल M लिख दिया है। अब आपको पता है बच्चों, this line y equals to mx plus c touches the circle x square plus y square is equals to a square when c is equals to this, that condition you have already found. So c की वैल्यू है बच्चों माइनस एन अपॉन एम और a की वैल्यू है a ही, और रही बात एक m की वैल्यू बच्चों तो वो है माइनस एल अपॉन एम, और इसे आप सॉल्व करेंगे so minus n upon m is equals to plus minus a. अब आप एलसीएम लीजिए इत्मीनान से बच्चों, तो ये एम स्क्वायर आएगा, ये एल स्क्वायर आएगा और अपॉन में एम स्क्वायर आ जाएगा। फिर जब आप एलसीएम लेंगे, जब आप एलसीएम लेंगे तो एम स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, एम स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया तो m square plus l square upon m square. और अगली स्टेप में और लिख देता हूँ, चलिए minus n upon m is equals to बच्चों प्लस माइनस ए, और यहाँ under the root of m square plus L square और एम स्क्वायर का रूट बच्चों एम हो जाएगा। एम स्क्वायर का रूट क्या हो जाएगा, एम। और यहाँ पर बच्चों फिर एम से एम क्या हो गया, कैंसल, एम से एम कैंसल हो गया। और इस तरीके से आपको क्या मिला बच्चों, minus n is equal to plus minus a under the root of L square plus M square. और माइनस साइन को भी अगर आप वहां ले जाते हैं तो एन बराबर हो जाएगा बच्चों minus plus a into under the root of L square plus M square. और वही तरीका तो यहाँ पर भी आया था, वही आंसर यहाँ पर भी आया था, वही आंसर यहाँ पर भी आया, वही आंसर यहाँ पर भी आया। आप बोलो सर यहाँ plus minus a into under the root L square plus M square है, जबकि यहाँ पर माइनस प्लस है। और उससे क्या फर्क पड़ना है कि आप किसको पहले और किसको बाद में बोलते हो। आंसर आपका प्लस माइनस फाइव आया तो आप प्लस माइनस फाइव को अगर माइनस प्लस फाइव भी बोलते हो, so what is the big deal, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। That what, so you people have multiple ways. But if a line is touching a circle, in that condition, uh, uh, distance from center to the circle uh, to the line will be equals to radius. One approach, solving their equation simultaneously, make discriminant equals to zero so that you can get that answer. Otherwise we people have already found कि साहब ये लाइन इसको टच करती है या कोई लाइन y equals to mx plus c किसी circle को टच कब करती है, जब c बराबर plus minus a into one plus under the root of one plus m square हो। तो बस अब ये तरीका ज़्यादा सिंपल रहेगा मेरे ख्याल से, क्योंकि आप condition निकाल चुके हो, पर मैंने ये तरीके भी बता दिए कि आप ऐसे अप्रोच कर सकते हो। So y equals to m x plus c की फॉर्म में ले आइए, मतलब ग्रेडियंट इंटरसेप्ट वाली फॉर्म में ले आइए। उसके बाद में बच्चों एम और सी की वैल्यू निकालिए, condition ये होती है, एम और एल सी की वैल्यू रख दीजिए, आपका काम हो जाएगा। आप इस मेथड से, इस अप्रोच से और इस अप्रोच से तीनों को बच्चों नोट डाउन कर लीजिएगा। अगली प्रॉब्लम मैं आपको दे रहा हूं बच्चों, आपको condition बतानी है कि कब x cos alpha plus y sin alpha is equals to p इस circle x square plus y square is equals to a square को टच करेगी। बताइए सो क्या होगी बच्चों। देखिए फिर वही बात है कि आप चाहें तो सेंटर से डिस्टेंस निकाल कर रेडियस के बराबर कर दीजिए, दोनों की इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर दीजिए, या बेटर ये होगा बच्चों, सबसे आसान तरीका ये होगा कि आप इस लाइन की इक्वेशन को, आप इस लाइन की इक्वेशन को बच्चों y equals to m x plus c की फॉर्म में चेंज कर दो। भाई ये y sin अल्फा है माइनस एक्स कॉस अल्फा को आप आर एच एस पे ले गए और प्लस पी है, है भाई आप क्या कीजिए, y equals to m x plus c की फॉर्म में लिखिए, और y equals to m x plus c की फॉर्म में लिखने के लिए ये एज इट इज ये आर एच एस पे चला गया बच्चों, ये आ गया। अब आप इसे साइन अल्फा से डिवाइड कीजिए, साइन अल्फा से डिवाइड करेंगे तो कॉस अपॉन साइन क्या होगा बच्चों, कॉट अल्फा। या चलिए मैं एक्स एक स्टेप आपके लिए एक्स्ट्रा लिखे देता हूँ, भाई you are going to divide this equation by sine alpha. Sine alpha से अगर आपने डिवाइड किया तो minus x cos alpha upon sine alpha है, plus p upon sine alpha है, और ये क्या हो जाएगा y equals to minus cot alpha into x plus p cosec alpha. Cos upon sine को आपने लिख दिया कॉट अल्फा और p अपॉन साइन अल्फा को आपने लिख दिया कॉसेक अल्फा। अब आप इसे y equals to m x plus c से कंपेयर कीजिए। Y equals to m x plus c से कंपेयर करेंगे बच्चों तो m की वैल्यू आएगी माइनस कॉट अल्फा और c की वैल्यू आएगी बच्चों p cosec अल्फा। M की वैल्यू आ गई बच्चों माइनस कॉट अल्फा और p c की वैल्यू क्या आ गई बच्चों p cosec अल्फा। अब लाइन अगर circle को टच करती है तो उसकी condition क्या है वो हम लोग देख चुके हैं। उसकी condition है साहब कि c is equals to plus minus a into under the root one plus m square हो, और c की वैल्यू कितनी बच्चों p cosec अल्फा, a की वैल्यू a है circle में और m की वैल्यू बच्चों कॉट अल्फा है। एक्चुअली कॉट अल्फा नहीं, वो माइनस कॉट अल्फा है, लेकिन स्क्वायर कर देने पर तो वो प्लस ही हो जाएगा। भाई c की वैल्यू है p cosec अल्फा, a तो है ही सही, और m की वैल्यू है बच्चों माइनस कॉट अल्फा, और उसका आपको क्या करने का है स्क्वायर। अगली स्टेप में क्या हो जाएगा बच्चों p into cosec alpha is equal to plus minus a, और one plus cot square alpha क्या होगा, वन प्लस कॉट स्क्वायर होगा, अ, कॉसेक स्क्वायर अल्फा, और कॉसेक स्क्वायर अल्फा का रूट होगा कॉसेक अल्फा जो कैंसिल हो जाएगा, और इस तरीके से p is equal to आ जाएगा बच्चों plus minus a. So this is the condition for which the given line touches the circle. आपसे condition पूछी थी कि कब ये लाइन इस circle को टच करेगी, तो कब ये लाइन इस circle को टच करेगी, तो ये आ चुका बच्चों आपके पास p is equal to plus minus a. Simple solution था, काफ़ी सिंपल सॉल्यूशन था। अदरवाइज आप सेंटर से डिस्टेंस को रेडियस के इक्वल करके कर लीजिए, डिस्क्रिमिनेंट को जीरो करके कर लीजिए साइमल्टेनियसली सॉल्व करने के बाद, तो अदरवाइज आपके पास में ये भी है। एक बात आपको बताऊं बच्चों मैं, आप ये वाली अप्रोच सबसे छोटी है, लेकिन इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए मेरे पास इससे छोटी अप्रोच है बच्चों, हमको इतना सब समय लगाना नहीं पड़ेगा। देखिए जरा थोड़ा सा डायग्राम को जरा दिमाग में लाइए बच्चों। ये एक ऐसा circle है जिसका सेंटर ओरिजिन है, जिसका सेंटर ओरिजिन है, और ये जो लाइन है x cos alpha plus y sine alpha equals to p, इस लाइन की विशेषता क्या होती है कि ये लाइन ऐसी होती है जिस पर ओरिजिन से जब हम परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो उस परपेंडिकुलर की लेंथ पी आती है। वो परपेंडिकुलर एक्स एक्सिस के साथ में एंगल अल्फा बनाता है, ये आप लोग जानते हैं बच्चों, नॉर्मल फॉर्म इसे हम लोग कहते हैं।
कि लाइन जो है ये रही वो स्ट्रेट लाइन, एक ऐसी स्ट्रेट लाइन जिस पर ओरिजिन से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया जाए। अगर इस लाइन पर ओरिजिन से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया जाए तो ओरिजिन से ड्रॉप किए गए परपेंडिकुलर की लेंथ कितनी है, पी। और परपेंडिकुलर ने अगर एक्स एक्सिस के साथ में एंगल अल्फा बनाया तो इक्वेशन क्या बनती है बच्चों, x cos alpha plus y sine alpha is equal to P, आप जानते हैं। तो मतलब ओरिजिन से अगर इस लाइन पर परपेंडिकुलर ड्रॉप करूंगा तो वो पी आएगा, उस पर उस परपेंडिकुलर की लेंथ पी आएगी। ओरिजिन से इस लाइन पर, इस लाइन पर मैंने अगर ओरिजिन से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया तो उसकी लेंथ पी आएगी। और बाई चांस एक अच्छी बात यह है कि ओरिजिन इस circle का सेंटर भी है, और अगर लाइन टच करती है तो सेंटर से परपेंडिकुलर की लेंथ रेडियस के बराबर होती है। सो ऑटोमेटिकली परपेंडिकुलर की लेंथ है पी और रेडियस की लेंथ है ए, तो दोनों इक्वल ही होंगे। और प्लस माइनस इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि ये लेंथ है बच्चों, लेंथ पॉजिटिव ही होती है हमेशा। अब इस केस में क्या होता है, पी की वैल्यू प्लस भी हो सकती है माइनस भी हो सकती है, it can be anything. तो इसीलिए हमने यहाँ पर प्लस माइनस लगाया। मेरे ख्याल से एक स्टेप में आपका काम होता है। मैंने समझाने में आपको जरूर देर लगाई है, लेकिन अगर दिमाग में घंटी बजाएंगे तो बहुत जल्दी घंटी बजती है कि बॉस ये जो लाइन है, इस लाइन की खासियत ये है कि इस लाइन पर अगर मैं ओरिजिन से परपेंडिकुलर ड्रॉप करूं तो परपेंडिकुलर की लेंथ पी आएगी, और अगर circle के सेंटर से डिस्टेंस निकालूं तो वो रेडियस के बराबर आएगी। और बाई चांस circle का सेंटर और ओरिजिन कोइंसाइड कर रहे हैं तो परपेंडिकुलर की लेंथ रेडियस के इक्वल। ये लो, सिंपल, सस्ता, सुंदर, सुशील, बहुत कम समय में होने वाला सॉल्यूशन है बच्चों, इसे जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए हम लोग अगला सम करते हैं बच्चों, अगला सम करते हैं जिसमें हमें बोला है कि find the value of lambda, find the value of lambda so that this line touches this circle. Find the value of lambda so that this line touches this circle. Video को रोक करके कीजिए बच्चों। देखिए आपको यहां पर यह बोला है कि ये जो लाइन है, ये जो लाइन है वो इस circle को टच कर रही है। अभी तक आपको condition निकालनी होती थी, अब ये गिवन है कि लाइन इसको टच कर रही है तो लेमडा की वैल्यू बताओ। फिर वही तीन अप्रोच, आप इसके सेंटर से लाइन की डिस्टेंस निकाल दो, इक्वल टू रेडियस कर दो, एक, दोनों की इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर दो, दो। तीसरी बात, तीसरी बात बच्चों, काहे इतना सब कुछ करें आप, तो उसे y equals to m x plus c की फॉर्म में चेंज करो, और y equals to m x plus c की फॉर्म में चेंज करने के लिए y को एक तरफ और x और कांस्टेंट को दूसरी तरफ ले जाओ, ले गए, और इसे टू से डिवाइड कर दो। टू से डिवाइड करोगे बच्चों तो three by two x plus lambda by two. आपने टू से डिवाइड कर दिया, टू से डिवाइड कर दिया तो y equals to three by two x plus lambda by two आ जाएगा। अब इसे आप y equals to m x plus c से कंपेयर करिए। आप जब इसे y equals to m x plus c से कंपेयर करेंगे तो m की वैल्यू आएगी थ्री बाई टू और c की वैल्यू आ जाएगी बच्चों कितनी, लेमडा बाई टू। भाई इसे आपने y equals to m x plus c से कंपेयर किया, m की वैल्यू थ्री बाई टू और c की वैल्यू कितनी बच्चों, लेमडा बाई टू आ रही है। अब लाइन अगर circle को टच करती है, लाइन अगर circle को बच्चों टच करती है तो condition होती है c is equals to, c is equals to plus minus a into under the root one plus m square. और इस लाइन को, इस circle को अगर आप देखें बच्चों तो ये जो इक्वल टू ट्वेंटी फाइव लिखा हुआ है, इसे मैं फाइव का स्क्वायर लिख दूं तो कोई दिक्कत तो नहीं होना चाहिए। ट्वेंटी फाइव को अगर मैंने फाइव का स्क्वायर लिख दिया तो अब लाइन टच कब करेगी बच्चों, जब c की value plus minus a into under the root of one plus m square, जिसकी वैल्यू है बच्चों थ्री बाई टू। ये लीजिए आप, ये आपके पास में आ चुका है भाई। c की वैल्यू है लेमडा बाय टू, ए की वैल्यू है फाइव, एम की वैल्यू है थ्री बाय टू, और फर्दर क्या होगा बच्चों, lambda by two is equal to plus minus five. और यहाँ बहुत आराम से आप एलसीएम वगैरह ले लीजिए बच्चों, रूट थर्टीन अपॉन टू आएगा अगर आप चेक करेंगे तो। आप जो है बच्चों क्या आएगा, रूट थर्टीन, क्यों, टू का स्क्वायर फोर प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन अपॉन टू ये, और फिर टू से टू कैंसिल हो जाएगा बच्चों, और इस तरीके से लेमडा इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, plus minus five root thirteen. So they people were asking me that, uh, find the value of lambda so that given line is touching the circle, so I can say the value of lambda is equal to plus minus five under the root of thirteen. ये वो condition है साहब जिस condition में गिवन लाइन गिवन circle को टच करती है। मतलब मैं यूं भी कह सकता हूं कि, अ, three x minus two y plus minus five root thirteen जो है वो circle को टच करेगी। आप इस तरह से भी कह सकते हैं, you can say in that way, that way as well. और ये हो चुका बच्चों। अच्छा चलिए, अगर मुझसे लगे हाथों अगर पॉइंट्स ऑफ कांटेक्ट भी पूछ लिए जाएं कि पॉइंट्स ऑफ कांटेक्ट, भाई ऑब्वियसली दो टेंजेंट आएंगी यहाँ पर, एक प्लस लेकर एक माइनस लेकर, क्यों आएंगी, because for the same gradient, gradient दोनों की थ्री बाय टू होगी, चूंकि दो टेंजेंट से इससे दो पॉइंट्स ऑफ कांटेक्ट होंगे, और पॉइंट्स ऑफ कांटेक्ट क्या होंगे बच्चों, minus m c upon one plus m square और साहब c upon one plus m स्क्वायर। और c की वैल्यू कितनी है बच्चों, c की वैल्यू आपने निकाली plus minus a into under the root of one plus m square. और उस तरह से देखा जाए तो c की वैल्यू है बच्चों प्लस माइनस फाइव और ये आ जाएगी बच्चों रूट थर्टीन अपॉन टू। तो आप यहाँ पर रख सकते हैं बच्चों। देखिए माइनस m की वैल्यू कितनी, m की वैल्यू है बच्चों थ्री बाय टू, m की वैल्यू है थ्री बाय टू और c की वैल्यू है बच्चों ये, तो c की वैल्यू आपने रखी plus minus five root thirteen upon two और वन प्लस एम स्क्वायर और m की वैल्यू है बच्चों थ्री बाय टू का स्क्वायर और साथ में बच्चों c, और c की value again plus minus five root thirteen upon two into sorry upon में वन प्लस ये। सो ये आपके पास में पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट आ जाएंगे बच्चों। जब यहाँ पर माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस वाला हो जाएगा माइनस और माइनस वाला हो जाएगा प्लस, इस तरह से। सो जब यहाँ पर प्लस माइनस होगा तो यहाँ पर माइनस प्लस, भाई इधर आपने माइनस लिया तो उधर प्लस और इधर प्लस लिया तो उधर क्या बच्चों माइनस, और इस तरीके से पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट भी आपके पास में आ जाएंगे। होप आपको ये बात समझ में आई है बच्चों, इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। एक और प्रॉब्लम मैं आपको देता हूँ बच्चों, लिखिएगा determine equation of tangent on a following circle. Determine equation of tangent on following circle which makes angle 30 degree with the positive direction of x-axis. Determine equation of tangent on following circle which makes angle 30 degree with the positive direction of x-axis. बच्चों वीडियो को रोक करके कीजिए। देखिए आपको इस पर एक ऐसी टेंजेंट बतानी है बच्चों जो positive direction of x axis के साथ में कितना एंगल बना रही है, 30 डिग्री। मतलब उस टेंजेंट का जो स्लोप होगा बच्चों वो होगा टेन थर्टी डिग्री और टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है बच्चों वन बाय रूट थ्री। और ये जो circle की इक्वेशन आपको दे रखी है बच्चों, इसे 100 की जगह 10 का स्क्वायर भी अगर लिख देता हूं तो मैं नहीं समझता कि कोई गलती होगी। और इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या होगी बच्चों, y equals to m x, और m की वैल्यू है बच्चों ये प्लस माइनस ए, ए की वैल्यू है बच्चों 10 और इनटू में under the root of 1 plus m square. क्या करा मैंने बच्चों, मुझे यहाँ पर पूछा है कि इस लाइन पर वो टेंजेंट बताइए जो, अ, एक्स एक्सिस के साथ में 30 डिग्री का, इस circle पर वो टेंजेंट बताइए जो एक्स एक्सिस के साथ 30 डिग्री का एंगल बनाती है। तो अव्वल आप इसको, अ, x square plus y square equals to a square से कंपेयर करेंगे, ए की वैल्यू 10 और एम की वैल्यू बच्चों टेन थर्टी डिग्री जो कि वन बाय रूट थ्री, तो y equals to m x plus minus a into under the root of one plus m square, ये टेंजेंट की इक्वेशन होती है। और इससे आराम से हल कर लीजिए बच्चों, तो root three y is equals to x plus minus, और आप इसे भी हल करके देखिए बच्चों, सो आपके पास में ये कुछ पिक्चर आएगी। भाई आप रूट थ्री का यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री प्लस वन फोर का रूट टू हो जाएगा, टू टेन जा ट्वेंटी हो जाएगा, और रूट थ्री यहाँ पर मल्टीप्लाई होगा बच्चों, equation of tangent will be given by something like this. इस तरह से आपके पास पर टेंजेंट आ जाएगी बच्चों।
और यही काम आप वही सेंटर से डिस्टेंस निकाल के रेडियस के इक्वल भी कर सकते थे भाई कि साहब ऐसी कोई लाइन, अ, जो positive direction of X axis के साथ में 30 डिग्री का एंगल बना रही है, उसकी इक्वेशन होगी y equals to m x plus c, फिर सेंटर से डिस्टेंस को रेडियस के इक्वल कर देते, या फिर आप दोनों की इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर देते, तब भी हो जाता। अदरवाइज ये भी तरीका बच्चों, इससे भी जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए साहब और हम लोग करते हैं, थोड़ी प्रैक्टिस हो जाए बच्चों इस फंडे पर, इस फार्मूले पर, इसलिए मैं थोड़ी सी और एक दो सम्स कर लेते हैं हम लोग। चलिए, determine equation of tangent, determine equation of tangent on this circle which is parallel to three x minus four y plus seven is equals to zero. Determine equation of tangent on this circle which is parallel to this line. अब आप देखिए, ये आपके पास में एक circle है, ये आपके पास में एक लाइन है, और आपको क्या करना है बच्चों, इस circle पर वो टेंजेंट बतानी है जो इस गिवन लाइन के पैरेलल है। तो ऐसी कितनी टेंजेंट आएंगी बच्चों, दो टेंजेंट आएंगी। हालांकि हम ये भी पहचान सकते हैं कि साहब ये जो लाइन है वो इस circle को टच कर रही है कि कट कर रही है। हो सकता है वो लाइन इस circle के बाहर ना जाते हुए बाहर, अ, बाहर से ना जाते हुए उसको कट कर रही हो। अगर कट भी कर रही होगी तो क्या टेंशन, आपको तो सीधी सीधी बात है कि आपको तो गिवन लाइन के पैरेलल टेंजेंट बतानी है। तो अभी हमें उस चीज़ में नहीं फंसूंगा कि साहब ये लाइन इस circle को टच कर रही है कि नहीं कर रही है, वो पहचाना जा सकता है, बड़ा काम नहीं है पहचानना। पर अभी मैं उस चीज़ को नहीं देखूंगा कि साहब ये लाइन इसको टच कर रही है कि नहीं कर रही है, ये कट कर रही है या क्या है। मुझे तो साहब इस circle पे वो टेंजेंट बतानी है जो इस लाइन के पैरेलल है। तो एक टेंजेंट ऐसी आएगी, एक टेंजेंट ऐसी आएगी। अब जो गिवन लाइन है बच्चों उसके पैरेलल लाइन क्या होगी, गिवन लाइन के पैरेलल लाइन होगी बच्चों three x minus four y plus lambda equals to zero. Given line के पैरेलल लाइन होगी बच्चों three x minus four y plus lambda equals to zero. आप ऐसा का एक्स और वाई को एज इट इज रखते होते हैं। अब अगर ये लाइन circle को टच कर रही है तो फिर वही घिसी पिटी सी बात होगी बच्चों, आप सेंटर से डिस्टेंस को रेडियस के इक्वल कर दें या साइमल्टेनियसली सॉल्व कर दें। मोस्ट कन्वीनियंट मेथड आपके पास में क्या है बच्चों, मोस्ट कन्वीनियंट मेथड आपके पास में है कि आप इसे y equals to m x plus c की फॉर्म में चेंज कर दीजिए। M की वैल्यू ये, c की वैल्यू ये, और circle की इक्वेशन को मैं थोड़ा सा मॉडिफाई कर दूं तो बच्चों वो फोर स्क्वायर हो जाएगा और फोर स्क्वायर से रेडियस circle की फोर हो जाएगी। और इस तरीके से बच्चों लाइन अगर circle को टच करती है तो c equals to plus minus a into under the root of one plus m square, और c की वैल्यू है बच्चों लेमडा बाय फोर और a की वैल्यू है बच्चों कितनी फोर, और under the root of one plus m square, जबकि m की वैल्यू है बच्चों थ्री बाय फोर। इसे आप आराम से हल करके देखिए बच्चों, लेमडा की वैल्यू प्लस माइनस ट्वेंटी आ रही है। लेमडा की वैल्यू कितनी आ रही है बच्चों, प्लस माइनस ट्वेंटी।
भाई आप इसके लाइन के parallel line three x minus four y plus lambda equals to zero होगा। लेमडा की वैल्यू आपने y equals to m x plus c से कंपेयर कर दिया, टच करने की condition ये है। एलसीएम वेलसीएम लेके देख लीजिए बच्चों, लेमडा की वैल्यू प्लस माइनस ट्वेंटी आना चाहिए, और नहीं तो फिर मेरा वही रटा रटाया सा एक आ, कथन होता है साहब कि अगर मैं कैलकुलेशन में कहीं कोई गलती कर दूं तो मिच्छामि दुक्कड़म, मुझे क्षमा कीजिएगा। ये लीजिए साहब आपके पास में ये वो लाइंस हैं जो उस circle को टच भी करती हैं और गिवन लाइन के पैरेलल भी हैं। ये भी आपको समझ में आया होगा। एक प्रॉब्लम और लिखिएगा, determine equation of tangent, determine equation of tangent. और पॉइंट ऑफ कांटेक्ट अगर निकालना हो तो बच्चों पॉइंट ऑफ कांटेक्ट भी आप निकाल ही सकते हैं कि आपके पास में अगर सी आ चुका है तो आप चाहे तो यहाँ पर डायरेक्ट रख दें, डायरेक्ट भी रख सकते हैं, एम की वैल्यू ए की वैल्यू आपके पास में पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट आ जाएंगे, या फिर पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट का वो minus m c upon one plus m square into a upon one plus m c upon one plus m square, उससे भी कर सकते हैं। अदरवाइज एम की वैल्यू आपके पास में है थ्री बाय फोर, ए की वैल्यू आपके पास में है four, that you can put over there to get the points of contact. चलिए अभी तो आपको वो लाइन बतानी है बच्चों जो आ, इस गिवन लाइन के परपेंडिकुलर है और गिवन लाइन के परपेंडिकुलर है और गिवन circle को बच्चों टच करती है। We have to find that line which is perpendicular to this line and is touching this circle. Video को पॉज करके कीजिए। जो circle की इक्वेशन है बच्चों ये हो जाएगी, और इस लाइन के परपेंडिकुलर लाइन क्या होगी बच्चों, x minus two y plus lambda equals to zero, यही होगी। X और y के कोफिशिएंट्स को इंटरचेंज कर दीजिए और किसी एक के सामने माइनस लगा दीजिए। वो two x plus y plus one equals to zero था, उसे आप लिख दीजिए बच्चों x minus two y plus lambda equals to zero, और ये two y is equals to आएगा बच्चों x plus lambda, so that y की वैल्यू आएगी बच्चों one by two x plus lambda by two. बच्चों two y equals to x plus lambda, तो y इक्वल्स टू आ जाएगा one by two x plus lambda by two, यही आएगा। अब आप इसे y equals to m x plus c से कंपेयर कीजिए, you get m equals to one by two, you get c equals to lambda by two. आपके पास में जो लाइन की इक्वेशन थी वो ये थी, इसे y equals to m x plus c से कंपेयर करेंगे, m की वैल्यू हाफ और c की वैल्यू बच्चों लेमडा बाय टू आ जाएगी। और लाइन अगर टच करती है तो फिर वही घिसी पिटी सी बात, c बराबर c बराबर प्लस माइनस ए जिसकी वैल्यू नाइन है into under the root of one plus m square, और m की वैल्यू कितनी, m की वैल्यू है बच्चों वन बाय टू, m की वैल्यू वन बाय टू, और इसको सॉल्व कर लीजिए बच्चों, लेमडा की value plus minus nine root five आ जाएगी। सो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या हो जाएगी बच्चों, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट हो जाएगी x minus two y plus minus nine root five is equal to zero.
X minus two y plus minus nine root five is equal to zero, ये आपके पास आ जाएगी। फिर वहाँ पे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकालने हो तो वो भी निकाल सकते हो, एम की वैल्यू ए की वैल्यू रख दीजिए, पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट भी आ जाएंगे। ऑब्वियसली दो टेंजेंट आएंगी, भाई एक circle था, ये एक लाइन थी, आपको इस लाइन के परपेंडिकुलर लाइन निकालनी थी जो circle को टच करे। ऑब्वियसली दो टेंजेंट्स आनी है बच्चों, एक ये और एक ये। एक प्रॉब्लम और देता हूं बच्चों, लिखिएगा, बहुत सिंपल सिंपल सी प्रॉब्लम्स हम लोग कर रहे हैं। Find out equation of tangents, find out equation of tangents on following circle, find out equations of tangent on following circle from, uh, passing through, passing through point 8 comma minus 3. Find equation of tangent on following circle from point 8 comma minus 3. Video को रोक करके कीजिए बच्चों। देखिए अभी यहां पर क्या है, आपको बोल रखा है बच्चों कि इस circle पर, इस circle पर एट कॉमा माइनस थ्री से पास होने वाली टेंजेंट की इक्वेशन बताइए। अब आप इतना दिमाग लगा सकते हैं बच्चों कि ये जो पॉइंट आपको दे रखा है, इस पॉइंट से इस circle पर दो टेंजेंट आएंगी क्योंकि पॉइंट उसके आउटसाइड लाई कर रहा है, और पॉइंट उसके आउटसाइड लाई कर रहा है, इसको पहचानने के आपके पास में दो मेथड्स हैं। आप इसके सेंटर से इसकी डिस्टेंस निकालिए जो कि रेडियस से ज़्यादा आना चाहिए, या फिर सीधा सीधा एस वन निकालिए। और एस वन निकालने के लिए क्या, एक्स की जगह पर एक्स का कोऑर्डिनेट, वाई की जगह पर वाई कोऑर्डिनेट यानी कि ऑर्डिनेट रख दिया और ये आया। अब ये वैल्यू बच्चों पॉजिटिव आ रही है। अब चूंकि ये वैल्यू पॉजिटिव आ रही है मतलब point is lying outside the circle, point उसके आउटसाइड होगा, और पॉइंट अगर उसके आउटसाइड है तो बच्चों ऑब्वियस सी बात है कि इस केस में उस पॉइंट से उस circle पर हम कितनी टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकते हैं, दो टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकते हैं। उस गिवन पॉइंट से गिवन circle पर बच्चों हम लोग एक नहीं दो टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकते हैं। आपके पास में ये कुछ पिक्चर बनकर आ गई बच्चों। अब वो टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी, सो लेट मी सपोज बच्चों की इक्वेशन ऑफ टेंजेंट जो है वो है y equals to m x plus, ये मैंने मान ली, मान ली बच्चों। भाई आपको एक बात तो पता है ना कि 64 को मैं 8 का स्क्वायर लिख सकता हूं, मतलब circle की रेडियस 8 हो गई। अब आपको पता है बच्चों x square plus y square is equal to a square, पर टेंजेंट की इक्वेशन होती है y equals to m x plus minus eight plus minus a into under the root of one plus m square. भाई प्लस माइनस होती है, आप प्लस ले लो या माइनस ले लो, दोनों में से किसी एक को ले लो। ले लिया आपने भाई। Let us suppose that this line is touching this circle, और वो करेगी टच क्योंकि आपको पता है कि भाई y equals to m x plus या फिर minus a into under the root of one plus m square, x square plus y square equals to a square को टच करती है, तो आपने ऐसा मान लिया। फिर let us suppose the tangent equation is this.
Now since this tangent is passing through point eight comma minus three, चूंकि ये टेंजेंट बच्चों एट कॉमा माइनस थ्री से पास हो रही है, इसीलिए ये उसकी इक्वेशन को बच्चों सेटिस्फाई भी करेगी। Since this tangent, since this tangent passes through this point eight comma minus three, चूंकि वो एट कॉमा माइनस थ्री से बच्चों पास हो रही है, इसीलिए उसने उसकी इक्वेशन को सेटिस्फाई करना है और सेटिस्फाई करा दिया। Minus three minus eight m is equals to बच्चों eight into under the root of one plus m square. भाई y की जगह पर माइनस थ्री, एक्स की जगह पर एट रख दिया, इसे यहाँ ले आए। अब आप एक काम कीजिए बच्चों, दोनों तरफ आप स्क्वायर कर दीजिए। जब आप दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, चलिए आप दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे बच्चों तो उस केस में आपको क्या मिलेगा बच्चों, let me let me let me see, nine plus sixty four m square, nine plus sixty four m square और प्लस साथ में कितना बच्चों, टू थ्री जा सिक्स एट जा फोर्टी एट एम, और राइट हैंड साइड पर बच्चों sixty four into one plus m square, ये कुछ आएगा। और भाई nine plus sixty four m square plus forty eight m is equal to sixty four into one plus m square. अब आप देखिए sixty four m square plus forty eight m और साथ में क्या बच्चों plus nine is equal to sixty four m square plus sixty four, और सिक्सटी फोर एम स्क्वायर से सिक्सटी फोर एम स्क्वायर क्या हो गया बच्चों, कैंसिल हो गया। सिक्सटी फोर एम स्क्वायर से sixty four m square cancel हो गया। Forty eight m is equal to आएगा बच्चों sixty four minus nine, forty eight m is equal to sixty four में से नाइन जाएंगे बच्चों तो फिफ्टी फाइव बचेंगे, और इससे एम की वैल्यू आ जाएगी बच्चों fifty five upon forty eight. भाई आपने minus eight comma minus three से उसको सेटिस्फाई करा दिया, सेटिस्फाई करा दिया आपके पास में आपने क्वाड्रेटिक बनाई, m की वैल्यू आ गई, m की जो वैल्यू आ गई बच्चों, अब बस इसे यहाँ पर रखने का काम मात्र आपको करना है बच्चों। y equals to fifty five upon forty eight x plus eight into under the root of one plus fifty five upon forty eight का स्क्वायर, ये आपके पास में टेंजेंट आ जाएगी। अब ये आपके पास में टेंजेंट आ गई। अब शायद आप लोगों के दिमाग में एक बात उभर रही हो कि यार सर ये पॉइंट उसके आउटसाइड लाए करता है तो एक नहीं दो टेंजेंट्स आएंगी।
पर यहाँ तो एक ही टेंजेंट आ रही है। भाई यहाँ पर कायदे से होना क्या चाहिए था, m की दो वैल्यूज आती, एक वैल्यू इसकी आती, एक वैल्यू इसकी आती। ऑब्वियसली वो दोनों वैल्यूज इक्वल नहीं आएंगी क्योंकि वो पैरेलल टेंजेंट्स नहीं आएंगी। एक ही पॉइंट से एक circle पर दो पैरेलल टेंजेंट्स कैसे पॉसिबल हैं, नहीं पॉसिबल है। सो सर यहाँ पर m की कम से कम दो वैल्यूज तो आती, और ये आपने थोड़ी देर पहले कहा भी था कि दो टेंजेंट आएंगे तो फिर दो टेंजेंट आएंगे तो फिर m की दो वैल्यूज क्यों नहीं आई, एक ही क्यों आई, एक ही टेंजेंट क्यों आई? ये एक प्रश्न आपके जहन में शायद उठ रहा हो। अब उसके पीछे क्या रीजन है बच्चों मैं बताता हूं। पहले ये तो आप समझ चुके हैं कि पॉइंट उसके आउटसाइड है। अब अगर मैं इस circle को और इस पॉइंट को रफली कोऑर्डिनेट एक्सिस प्लेन के हिसाब से अगर मैं बनाऊं बच्चों, तो देखिए ये रहा वो circle, ये रहा वो circle. circle ऐसा circle लिया है जिसकी रेडियस 8 है, तो ये जो पॉइंट होगा बच्चों आप दिमाग लगाइए, ये पॉइंट होगा एट कॉमा जीरो, क्योंकि circle का सेंटर है जीरो जीरो, circle का सेंटर है बच्चों जीरो कॉमा जीरो और circle की रेडियस है 8, तो ये पॉइंट होगा बच्चों एट कॉमा जीरो। अरे ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस कितनी होगी, 8 होगी, तो वो पॉइंट होगा बच्चों एट कॉमा जीरो। और एट कॉमा माइनस थ्री जो है बच्चों वो कहीं यहां आएगा, एट कॉमा माइनस थ्री बच्चों कहीं यहां आएगा, बिल्कुल उसके सीधे में। तो ऑब्वियस सी बात है इस पॉइंट से एट कॉमा माइनस थ्री, क्योंकि आप देखिए ये circle ने एक्स एक्सिस को जहां पे कट किया है, इस circle ने एक्स एक्सिस को जहां पर कट किया है उसकी एब्सिसा और इस पॉइंट की एब्सिसा सेम है। circle ने एक्स एक्सिस को जहां पर कट किया बच्चों उस पॉइंट की एब्सिसा और इस पॉइंट की एब्सिसा सेम है। सो उस पॉइंट से आपके पास में बच्चों एक टेंजेंट तो ऐसी आएगी जो कि वाई एक्सिस के पैरेलल होगी, और एक टेंजेंट होगी बच्चों कैसी, एक टेंजेंट होगी आपके पास में ऐसी, दो टेंजेंट आएंगी। भाई किसी भी आउटसाइड पॉइंट से दो टेंजेंट आएंगी, ये तो डंके की चोट पर मैं बोल सकता हूं, स्टाम्प पेपर पर लिखा हुआ मैं पढ़ सकता हूं। अब एक टेंजेंट ये आएगी जो मैं ऑलरेडी फाइंड आउट कर चुका हूं, जो मैं ऑलरेडी फाइंड आउट कर चुका हूं बच्चों। और दूसरी टेंजेंट जो आएगी भाई, दूसरी टेंजेंट जो वहां पर आएगी आपके पास, वो टेंजेंट जो होगी वो क्या होगी बच्चों, वो होगी ये वाली जो कि वाई एक्सिस के पैरेलल होगी। वाई एक्सिस के पैरेलल यानी कि एक्स एक्सिस के साथ में 90 डिग्री का एंगल बनाएगी, और जो 90 डिग्री का एंगल बनाएगी उसकी ग्रेडियंट होगी टेन नाइन्टी यानी कि इन्फिनिटी। मतलब अगर देखा जाए तो यहाँ पर m में क्वाड्रेटिक बनती जिसकी दो वैल्यूज आती, एक वैल्यू आप लोगों ने ये वैल्यू निकाली है बशर्ते कि मेरा सारा कैलकुलेशन सही है, अगर वहाँ कुछ गलती कर दी हो तो भैया मैं फिर बोलूँगा कि उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। सो आपके पास में जो है बच्चों m की एक ही वैल्यू आई। क्यों? क्योंकि दूसरी जो m की वैल्यू आना चाहिए थी बच्चों वो इन्फिनिटी आना चाहिए थी, और जब आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन फार्मूला लगाकर आप रूट निकालते हैं तो कभी भी आपको रूट इन्फिनिटी वाला रूट इससे नहीं मिल पाएगा, इससे आपको इन्फिनिटी वाला रूट आपको नहीं मिल पाएगा, तो आपको केवल नॉन इनफाइनाइट यानी कि फाइनाइट रूट आपको मिल पाएगा। तो फाइनाइट रूट जो है बच्चों उसकी वैल्यू आ गई 55 अपॉन 48। फाइनाइट रूट की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों? 55 अपॉन 48, और उसकी वैल्यू आपने इस तरह से निकाल दी है, ये आपके पास आ चुका है। और आपके पास में बच्चों ये तो एक आ चुका, और प्लस फिर दूसरी बात क्या, जो दूसरी, जो दूसरा रूट है बच्चों वो इन्फिनिटी वाला रूट है, और इन्फिनिटी वाला रूट वहां पर पॉसिबल नहीं है। तो दूसरी टेंजेंट, एक टेंजेंट तो आपके पास में यह आ गई है, और दूसरी टेंजेंट के बारे में अगर आप देखें बच्चों तो दूसरी टेंजेंट को आप ओरली लिख सकते हैं कि वो क्या होगी, x इक्वल्स टू एट। भाई ये जो लाइन बन रही है ये लाइन वाई एक्सिस के पैरेलल है, कितनी डिस्टेंस पर है, 8 यूनिट्स की डिस्टेंस पर है, इसीलिए उसकी जो इक्वेशन होगी बच्चों वो x इक्वल्स टू एट। तो एक तो आपके पास में ये आ चुकी और दूसरी आपको ऐसे सोचना पड़ेगी। तो किसी भी आउटसाइड पॉइंट से, किसी भी आउटसाइड पॉइंट से अगर आपको किसी circle पर टेंजेंट लानी है तो आप उसके लिए y equals to M x plus या फिर minus a into under the root of one plus m square वाली अप्रोच ले लीजिए। अब वो टेंजेंट उस पॉइंट से पास हो रही है, उसको सेटिस्फाई करा दीजिए। आप इसको इधर ले आइए, क्वाड्रेटिक बनाइए, माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर ये, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री टू जा सिक्स, एट जा फोर्टी एट, और यहाँ से ये कैंसिल होकर forty eight m is equal to कितना आ गया बच्चों, फिफ्टी फाइव एम की वैल्यू fifty five upon forty eight, वो आप यहाँ पर रख देंगे। तो इस तरीके से बच्चों circle पर एक टेंजेंट ये आएगी और एक टेंजेंट ये होगी। अगर मान लीजिए ये पॉइंट कहीं यहाँ नहीं होता, मतलब अगर इसकी और इसकी एब्सिसा सेम नहीं होती, तो कंफर्म बात है बच्चों आपको m की दो ही वैल्यूज मिलती, आपको m की दो ही वैल्यूज मिलती। यहाँ पर बाई चांस एक वैल्यू क्यों मिली, क्योंकि एक वैल्यू इनफाइनाइट थी और क्वाड्रेटिक इक्वेशन फार्मूला या फैक्टराइजेशन मेथड से जब आप रूट निकालते हैं तो कभी भी आपको इनफाइनाइट रूट वाला रूट नहीं मिल पाता, इसीलिए नोट डाउन कर लीजिएगा बच्चों। चलिए एक और प्रॉब्लम मैं आपको बताता हूँ। एक और प्रॉब्लम आप करिएगा बच्चों कि find value of lambda, find value of lambda if three x minus four y plus lambda equals to zero. Find value of lambda if this line three x minus four y plus lambda equals to zero touches x square plus y square minus sixteen x plus twelve y minus five is equal to zero. मुझे लेमडा की वैल्यू बतानी है बच्चों, मुझे लेमडा की वैल्यू बतानी है अगर ये लाइन इस circle को टच कर रही है। वीडियो को पॉज करके आप कीजिए बच्चों। इसमें क्या बोला है, लेमडा की वैल्यू बताइए कि ये लाइन इस circle को टच करे। अब आप बच्चों यहाँ जो, जो तरीका है, अगर आप आ, जो अभी तक आप करते आ रहे थे उस तरीके से काम नहीं हो पाएगा, क्योंकि यहाँ पर circle की इक्वेशन बच्चों x square plus y square is equal to a square वाली फॉर्म की नहीं है। यहाँ पर circle की इक्वेशन बच्चों x square plus y square is equal to a square की फॉर्म की नहीं है। आ, मतलब यहाँ जो circle का सेंटर है बच्चों वो ओरिजिन नहीं है। आप देख सकते हैं भाई यहाँ तो circle की इक्वेशन की फॉर्म है x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. कुछ ऐसा हो रहा है बच्चों, और इसीलिए वैसी अप्रोच नहीं अपनाई जा सकती जैसे पिछले सभी सम्स में किया था बच्चों। यहाँ तो हमें आ, फिर वही काम करना पड़ेगा कि हम लोग एक काम करें, circle का सेंटर निकाल दें जो कि आ रहा है बच्चों ये, और circle की रेडियस निकाल कर देखिए बच्चों ये आ रही है हंड्रेड एंड फाइव का स्क्वायर रूट। और अब आप एक काम कर सकते हैं, आप circle के सेंटर से डिस्टेंस निकालें, और circle का सेंटर है बच्चों एट कॉमा माइनस सिक्स, उसकी लाइन से डिस्टेंस निकालें तो ये हो जाएगी बच्चों, और अपॉन में under the root of three square plus four square, और इज इक्वल टू कितना होगा बच्चों, रेडियस के बराबर। और इसको सॉल्व करिए so that you people will get the value of lambda. आपको लेमडा की वैल्यू मिल जाएगी, और once you have calculated the value of lambda, आपके पास में लेमडा आ चुका बच्चों, तो फिर आपके पास में टेंजेंट की इक्वेशन आ जाएगी। ऐसा आप कर लें, या फिर आप एक काम कर सकते हैं साहब की इक्वेशन दोनों जो है बच्चों, ये दोनों लाइन और circle दोनों की इक्वेशन को हम लोग साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लें, और साइमल्टेनियसली सॉल्व करेंगे तो आपको कुछ ऐसी पिक्चर मिल जाएगी। भाई y की वैल्यू निकाली और y की वैल्यू को आप circle की इक्वेशन में रख दीजिए, और रख देने के बाद में बच्चों डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर दीजिए, because it has already been given that the given line is touching this circle, so that there is only one root, और you can say the quadratic equation formed will be having real, but both the roots will be absolutely equal. In that way you can approach. Otherwise जो तीसरी मेथड है बच्चों, उसको समझने से पहले मैं पिछले सम के बारे में थोड़ी सी बात आपसे करूं। बच्चों यहाँ पर, आ, कई लोगों को ये बात खटक रही होगी कि ये जो टेंजेंट की इक्वेशन आई है साहब, ये एट कॉमा माइनस थ्री को सेटिस्फाई नहीं कर रही है। आपसे कहा है कि साहब जो circle है, मैं मिटा चुका हूं बच्चों, वहां पर circle की इक्वेशन है x square plus y square equals to sixty four, और इस पर वो टेंजेंट आपको बतानी है बच्चों जो एट कॉमा माइनस थ्री से पास हो। हम ये देख चुके हैं कि साहब ऐसी एक नहीं दो टेंजेंट होंगी, और एक टेंजेंट तो हमको मिल रही है लेकिन एक नहीं मिल रही है। उसके पीछे कारण आप लोग देख चुके हैं, क्योंकि उसका, अ, जो एम है, उसकी जो ग्रेडियंट है वो इन्फिनिटी आ रही है, और जब क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो कभी भी आपको इन्फिनिटी वाला रूट उससे नहीं मिल पाता।
पर फिर भी ये बात है कि ये जो टेंजेंट आई है ये एट कॉमा माइनस थ्री को सेटिस्फाई नहीं कर रही है। आपको ये शायद बात नज़र आ रही होगी, कुछ लोग शायद इस बारे में सोच रहे होंगे, मैं भी बहुत देर से सोच रहा था साहब कि ये क्यों नहीं आ रहा है। तो उसके पीछे रीज़न क्या है बच्चों, देखिए मैं अगर आपको यहाँ पर बताऊं कि हम लोगों ने जो बात कही थी कि इन दोनों में से y equals to m x plus minus a under the root of one plus m square, इन दोनों में से कोई एक भी आप ले सकते हैं, प्लस ए ले लीजिए या माइनस ए ले लीजिए। तो आप प्लस ए ले लेते हैं तो दिक्कत हो रही है, लेकिन अगर आप माइनस ए लेते हैं तो दिक्कत नहीं होगी। वो कैसे नहीं होगी मैं आपको बताता हूँ। आप एक काम करिए, मैंने क्या कहा, आप इन दोनों में से कोई एक ले लीजिए। आप ऐसा कीजिए कि दोनों लेकर चलिए, एज सच तो दोनों में से कोई एक लेकर काम हो सकता है, पर मैं आपको बताता हूँ, आप तो एक काम कीजिए बच्चों दोनों को लेकर चलिए, क्योंकि पंगा ये होगा बच्चों कि जब आप दोनों को लेकर चल रहे हैं और बाद में आप जब इसका स्क्वायर करेंगे, जब आप स्क्वायर करेंगे तो आपने प्लस लिया हो या माइनस लिया हो वो तो प्लस ही हो जाना है भाई। आपने जब इसका स्क्वायर किया, जब आपने इसका स्क्वायर किया बच्चों, लेफ्ट हैंड पर भी आप स्क्वायर करेंगे, राइट हैंड पर भी आप स्क्वायर करेंगे, तो प्लस लिया हो या माइनस लिया हो आपने स्क्वायर कर दिया तो बाद में पता ही नहीं चलेगा। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि ये जो एक्सप्रेशन आया ये किसका स्क्वायर है, प्लस वाले का कि माइनस वाले का, अगर इससे ऊपर का कुछ नहीं लिखा तो हमें मालूम ही नहीं पड़ेगा। ये एक गलती होती है बच्चों। वैसे भी हम लोग क्या होता है कि जब भी कभी किसी इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो हमें सॉल्व करते समय स्क्वायर लेने से बचना चाहिए, क्योंकि स्क्वायर करने से क्या होता है आपके पास में आ, आपको एक्स्ट्रा रूट मिल जाता है। मैं मेरे कहने का मतलब क्या है, जैसे मैं अगर आपसे बोलूं कि x इक्वल्स टू टू, ये एक इक्वेशन है, मैं इसको सॉल्व करूं तो x की वैल्यू क्या आएगी, टू आएगी। मुझे बोला जाए कि solve x equals to two, तो मैं बोल दूंगा x इक्वल्स टू टू। लेकिन अब मैं इसी इक्वेशन को सॉल्व करने जाऊं और कुछ ऐसा करूं कि x square equals to four, मतलब मैं स्क्वायर कर दूं और उसके बाद में फिर बच्चों में रूट निकालूं तो रूट क्या आएंगे इसके, प्लस माइनस टू। जबकि ओरिजिनल इक्वेशन क्या थी, x इक्वल्स टू टू, और स्क्वायर करने से वो इक्वेशन किस में चेंज हो गई, x equals to plus minus two, तो आपके पास में एक एक्स्ट्रा माइनस टू भी आ गया। इसीलिए स्क्वायर करने से क्या होता है बच्चों कि आपको एक्स्ट्रा रूट भी कई बार मिल जाते हैं। तो आपने चूंकि स्क्वायर किया है, अब यहाँ पर आपको नहीं मालूम पड़ रहा है प्लस है कि माइनस है, आपने स्क्वायर कर दिया, ठीक है साहब, आपके पास में एम की वैल्यू आ गई, एम की वैल्यू आपने यहाँ रख दी। अब आप जरा रख कर देखिए बच्चों, एट कॉमा माइनस थ्री इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा, नहीं कर रहा। लेकिन अगर मैं यहाँ पर माइनस भी लेकर चलता हूँ, माइनस भी लेकर चलता हूँ तो मैं माइनस वाला जो एट कॉमा माइनस, अगर मैं एट कॉमा माइनस थ्री रखता हूँ एक्स की जगह पर एट और वाई की जगह पर माइनस थ्री, तो बच्चों वो प्लस वाले को तो सेटिस्फाई नहीं करेगा लेकिन माइनस वाले को करेगा। आप करके देख लीजिए, एक्स की जगह पर एट रख दीजिए, वाई की जगह पर आप माइनस थ्री रख दीजिए। अगर प्लस वाला लेंगे तो नहीं करेगा और माइनस वाला लेंगे बच्चों तो करेगा। सो, कुल मिलाकर अगर मैं समरी बोलूं तो ये है बच्चों कि आप तो एक काम कीजिए, ऐसा दोनों में से कोई एक लेकर देख सकते हैं। फिर आपको अगर दोनों में से कोई एक लेकर आपने किया, जैसा अभी मैंने पिछली बार अभी थोड़ी देर पहले ये किया, तो वो उससे आप कर सकते हैं। लेकिन पंगा क्या होगा बच्चों, पंगा ये होगा कि उन दोनों में से फिर वो जो आया है वो सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं, वो चेक कर लीजिए। रदर आप दोनों को लेकर चल लीजिए, दोनों को लेकर चल लिए, और दोनों को लेकर चल लेने के बाद में जो दो टेंजेंट आएंगी वो तो पॉसिबल नहीं है कि प्लस वाली भी हो माइनस वाली भी हो, क्योंकि किसी पॉइंट से, किसी पॉइंट से आ, दो टेंजेंट जो आएंगे उन दोनों टेंजेंट के स्लोप अलग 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 आएंगे। ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि कोई आपने circle लिया और किसी एक पॉइंट से उस पर जो दो टेंजेंट आए वो दोनों एक दूसरे के पैरेलल आ जाए। क्या ये पॉसिबल है कि both the tangents are passing through this point, दोनों टेंजेंट इस पॉइंट से पास भी हो, इस circle पर टेंजेंट भी हो? Is that possible? Of course not, because दोनों पैरेलल हैं, दोनों पैरेलल हैं, इसलिए वो पॉसिबल नहीं है बच्चों। एक ही पॉइंट से दो पैरेलल टेंजेंट तो पास नहीं की जा सकती। तो ऐसा नहीं कि प्लस लेकर भी आपका आंसर आएगा और माइनस लेकर भी आएगा, दोनों में से कोई एक से आपका आंसर आएगा। तो अब आप एक काम कीजिए, आप प्लस वाले को सेटिस्फाई करा कर देख लीजिए, अगर वो कर रहा है तो माइनस वाला नहीं आएगा और माइनस वाला आ रहा है तो प्लस वाला नहीं आएगा। तो एट कॉमा माइनस थ्री जब मैं इसमें रखता हूँ प्लस वाले में तो वो सेटिस्फाई नहीं करेगा, माइनस वाला करेगा बच्चों। तो ये तो पिछले सम का थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है, पहले इसे नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा बच्चों, वरना पहले प्लस लेकर करके देख लीजिए, अगर वो कर गया तो ठीक, नहीं तो फिर माइनस वाला लेके कर लीजिए, वो तो करेगा ही करेगा। और अगर माइनस वाला ने कर दिया तो फिर प्लस वाला नहीं करेगा, और माइनस वाले ने नहीं करा तो ऑब्वियसली प्लस वाला करेगा, ये तयशुदा बात है बच्चों। तो ये थोड़ा सा हमने हमारे फंडे को और मॉडिफाई कर दिया। चलिए हम लोग वापस से इस सम पर आते हैं बच्चों और देखें कि आ, ये लाइन इसको कब टच करेगी, जब दोनों से बनने वाली क्वाड्रेटिक इक्वेशन का डिस्क्रिमिनेंट जीरो हो या circle के सेंटर से लाइन पर परपेंडिकुलर के डिस्टेंस रेडियस के इक्वल हो। या फिर तीसरा तरीका क्या है बच्चों, उसके लिए मैं आपको बात बता रहा हूं, मैं इसे मिटा दूंगा बच्चों। चलिए तीसरा जो तरीका है हमारे पास में, आप लोगों ने अभी देखा बच्चों कि y equals to m x plus c circle x square plus y square equals to a square को कब टच करती है। इसे मैं अब इस तरह समझता हूं बच्चों कि x square plus y square is equals to a square पर टेंजेंट की इक्वेशन क्या होती है, y equals to m x plus a under the root of one plus m square. ये लीजिए साहब, x square plus y square is equals to a square पर टेंजेंट की इक्वेशन होती है बच्चों y equals to m x plus a under the root of one plus m square, यही होती है circle पर टेंजेंट की इक्वेशन। भाई circle पर टेंजेंट की इक्वेशन होती है y equals to m x plus a under the root of one plus m square, you people must be knowing that. अब आप अगर circle ये होने की बजाय बच्चों circle ये हो जाए, x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equals to a square, ये प्लस माइनस दोनों होंगे बच्चों, है ना। अब यहाँ पर अगर ये वाला circle ले लिया जाए तो इस पर टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी बच्चों, y minus k is equal to m into x minus h plus minus a under the root of m square plus one और साथ में ए। सो, ये जो है बच्चों इसको हम लोग शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन जिसको हम लोग कहते होते हैं बच्चों, कि अगर circle x square plus y square is equal to a square पर टेंजेंट किया तो इस पर ये होगी। भाई इस केस में सेंटर क्या था, जीरो जीरो था, जीरो जीरो था। तो आपने आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि जो circle की इक्वेशन आपको गिवन थी साहब वो थी x माइनस जीरो का square plus y minus zero का square is equal to a square. तो टेंजेंट की इक्वेशन आई थी y minus zero is equal to m into x minus zero plus minus a under the root of this, ये थी। भाई इस circle पर टेंजेंट की इक्वेशन है ये, इस circle पर टेंजेंट की इक्वेशन है ये। जब इधर x माइनस जीरो था तो यहाँ भी x माइनस जीरो, जब यहाँ y माइनस जीरो था तो यहाँ भी y माइनस जीरो, ऐसा कुछ था। ठीक उसी प्रकार से जब यहाँ पर x माइनस एच तो यहाँ भी x माइनस एच और यहाँ y माइनस के, तो बच्चों यहाँ भी y minus k। Shifting of origin के फंडे से कर सकते हैं आप, जरा हाँ देखिएगा। मैं जैसे आपको बताता हूँ बच्चों, यहाँ पर जो circle की इक्वेशन आपको गिवन है उससे आप लिख सकते हैं x माइनस एट का स्क्वायर प्लस y plus six का स्क्वायर और इज इक्वल टू कितना, इज इक्वल टू बच्चों रूट ऑफ वन जीरो फाइव का square, root of one zero five का square. Equation of circle, equation of circle can be rewritten like this, इस तरह से। तो इस पर टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी, इस पर जो टेंजेंट की इक्वेशन होगी बच्चों वो होगी y plus six, y plus six is equal to m। और अच्छा m तो आपको मालूम है कि भाई आपको ये तो गिवन है कि यही लाइन उसको टच कर रही है, ये आपको ऑलरेडी गिवन है कि ये जो लाइन है साहब यही उसको टच कर रही है। तो टेंजेंट क्या, क्या होगी, y plus six is equal to m into x minus h, into क्या बच्चों x माइनस एच और प्लस माइनस ए जिसकी वैल्यू है बच्चों रूट वन जीरो फाइव है, और इंटू कितना one plus m square, under the root में वन प्लस एम स्क्वायर, और एम की वैल्यू कितनी है बच्चों थ्री बाय फोर। एम की वैल्यू थ्री बाय फोर मैं कैसे रख पाया हूँ, क्योंकि ये तो गिवन है कि प्रॉब्लम साहब कि ये लाइन उसको टच कर रही है। तो ये लीजिए, अब आप इसे मैं मिटाऊंगा बच्चों, इसे मैं मिटाऊंगा और यहाँ पर आप देखें तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, this is nothing but y plus six is equals to three by four x minus four से एट जाएगा तो सिक्स बचेगा, टू बचेगा, टू थ्री दा सिक्स बचेगा, ये लीजिए साहब, और प्लस माइनस कितना, प्लस माइनस है बच्चों रूट वन जीरो फाइव तो है ही सही, root one zero five into five by four ये आएगा। और फोर को यहाँ लेके चले जाइए तो ये हो जाएगा बच्चों four y plus twenty four is equal to three x minus six plus minus five root one zero five. भाई आपने इन दोनों का जो, अ, एक मिनट माइनस सिक्स ही तो नहीं रहेगा केवल, क्योंकि यहाँ पर बच्चों यहाँ पर भी तो फोर का मल्टीप्लाई होगा, तो ये माइनस सिक्स ना होते हुए ये क्या लिखेंगे आप, minus twenty four, minus twenty four. इससे अब आप एक काम कीजिए, पूरे को एक काम कीजिए, आप एल एच एस पर लेके आ जाइए, या इस वाले को आप पूरी तरह से आर एच एस पर लेके आ जाइए। तो three x minus four y minus forty eight plus minus five और root one zero five is equal to zero हो जाएगा। अब अगर आप इस इक्वेशन को, ये जो आई है बच्चों, यदि आप उसे इससे कंपेयर करते हैं, दिस इक्वेशन से कंपेयर करें, तो you will get the value of lambda is equal to बच्चों minus forty eight plus minus five under the root of one zero five. So ये आपके पास में एक तरीका है बच्चों, आप इन, इन, इनसे भी अगर हल करेंगे तो आपको वही मिलेगा। आप चेक कर लीजिए बच्चों, जो आंसर आपको इससे मिल रहा है वही आंसर इससे मिल रहा है। ऑफकोर्स सेंटर से डिस्टेंस निकाल के रेडियस के इक्वल करना सबसे निहायत आसान काम था। सेंटर से डिस्टेंस निकाल के रेडियस के इक्वल करना सबसे निहायत आसान काम था। पर दिक्कत ये बच्चों कि ये काम सिर्फ circle में काम करेगा, लेकिन ellipse, हाइपरबोला वगैरह में ये काम नहीं करेगा। मैं बार बार आपसे कहता हुआ आ रहा हूँ। इसीलिए आप लोगों को क्या करना चाहिए, इसीलिए आपको ये करना चाहिए साहब कि आप दोनों की इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर दीजिए। अदरवाइज आप शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन की मेथड से फंडे का यूज करके करिए बच्चों की इस circle पर टेंजेंट की इक्वेशन होती है। अब ये circle क्या होता है, एक्स माइनस जीरो का स्क्वायर प्लस वाई माइनस जीरो का square equal to a square. तो टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी, y minus zero equals to m into x minus zero plus minus a into under the root of one plus m square. अब जैसे इस circle पर टेंजेंट की इक्वेशन होती है, वैसे इस circle पर टेंजेंट, भाई जब, जब यहाँ पर x माइनस जीरो था तो यहाँ भी x माइनस जीरो, जब यहाँ पे y माइनस जीरो था तो यहाँ पे y माइनस जीरो वगैरह वगैरह। भाई y माइनस जीरो था y minus zero, x minus zero था x माइनस जीरो। लेकिन if circle equation is change to something like this, तो यहाँ y माइनस के, यहाँ y माइनस के, यहाँ x माइनस एच, यहाँ भी x माइनस एच, और इक्वल्स टू में कितना बच्चों, वैसा ही ये बात, बाकी का पोर्शन वैसे ही रहेगा। तो उस बेसिस पर टेंजेंट की इक्वेशन होगी ये, और आपके पास में फिर आपने इसको पूरा सिंप्लीफाई कर लिया, ये आ गया। सो ये मेथड बच्चों मेरे ख्याल से बहुत आसान है, थोड़ी सी अगर इसमें प्रैक्टिस कमांड हो। शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन मैं पहले भी आपसे कहता हुआ आ रहा हूँ कि काफ़ी कामगार, काफ़ी हेल्पफुल, काफ़ी यूजफुल मेथड है। कॉपी कर लीजिएगा बच्चों। एक सम और कर लेते हैं, थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाएगी। चलिए हमें बच्चों यहाँ पर एक प्रॉब्लम करनी है कि determine equation of tangent, determine equation of tangent on following circle, determine equation of tangent on following circle which is equally inclined with both the coordinate axis, which is equally inclined with both the coordinate axis, जो दोनों कोऑर्डिनेट एक्सिस पर जो है इक्वली इंक्लाइंड है। वीडियो को पॉज करके कीजिए। देखिए अब यहाँ पर आपके पास में वो दोनों कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ में इक्वली इंक्लाइंड है। सो बच्चों निश्चित बात है कि वो जो टेंजेंट होगी उसकी ग्रेडियंट या तो होगी साहब टेन फोर्टी फाइव डिग्री या फिर tan one thirty five degree. You people know that ऐसी कोई लाइन जो दोनों कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ में सेम एंगल बनाती है उसका एक्स एक्सिस के साथ में एंगल या तो 45 डिग्री बनेगा या फिर उसका एक्स एक्सिस के साथ में एंगल बच्चों 135 डिग्री बनेगा। In both the cases its angle with both the coordinate axis absolutely same. So ये 45 डिग्री या फिर 135 डिग्री और tan 45 की वैल्यू होगी 1 और tan 135 की वैल्यू कितनी होगी बच्चों, माइनस वन। तो या तो होगा 1 या फिर क्या होगा बच्चों, माइनस वन। कुछ ऐसी ही पिक्चर आपके, अ, सामने आपके समक्ष बनकर आएगी। मेरे ख्याल से ये बात आप लोग समझे होंगे। अब जो है, अ, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या हो जाएगी बच्चों, उस आधार पर y, अ, y equals to x plus, भाई y equals to m x plus c की फॉर्म से कंपेयर कर लेते हैं। तो y equals to m x plus c, m की वैल्यू साहब 1 या फिर माइनस वन, दोनों में से कोई एक। चलिए y की वैल्यू जो होगी y is equals to m x plus c और m की वैल्यू या तो प्लस वन आएगी या फिर माइनस वन प्लस सी, कुछ ऐसी आ जाएगी। चलिए अब मैं दोनों में से एक एक को लेकर करता हूँ, पहले वन एक्स फिर माइनस एक्स, इस तरह से। भाई आपके पास में दो टेंजेंट आएंगी, y equals to x plus c और y equals to minus x plus c, इस तरह से। अब आपसे क्या कहा है बच्चों आ, कि आप circle पर टेंजेंट की इक्वेशन निकालिए। तो आप एक काम करिए, वही शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन के फंडे से कीजिए जो मैंने आपको बताया बच्चों। अभी आपने, अ, टेंजेंट की इक्वेशन को क्या लिखा बच्चों, x माइनस थ्री का whole square plus y plus four का होल स्क्वायर और इज इक्वल्स टू कितना आएगा बच्चों, इज इक्वल्स टू आ जाएगा फाइव रूट टू। ये circle की रेडियस आ रही है, आप चेक कर लीजिए, उसका स्क्वायर कर दीजिए बच्चों। सेंटर उसका थ्री कॉमा माइनस फोर आ रहा है, ये आ रहा है तो और रेडियस आ रही है इसकी कितनी, फाइव रूट टू। अब इस, इस circle पर टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी, circle पर टेंजेंट की इक्वेशन होगी बच्चों y is equals to, अ, देखिए y का काम कर रहा है y प्लस फोर और m कितना है बच्चों, प्लस वन या माइनस वन। मैं पहले प्लस वन वाला केस लेके चलता हूँ। प्लस वन इंटू एक्स का काम कौन कर रहा है बच्चों, x minus three plus minus a की वैल्यू कितनी, a की वैल्यू है बच्चों आपके पास में, हाँ, circle की रेडियस कितनी है, फाइव रूट टू। circle की रेडियस है बच्चों five root two into under the root of one plus m square और एम की वैल्यू है बच्चों दो, एम की वैल्यू है वन सॉरी। सो इस तरीके से आपके पास में क्या आ गया बच्चों, y Y equals to y plus four is equals to कितना, एक्स माइनस थ्री तो है ही सही। अब आप इसको पूरे को चाहे तो फोर को उधर लेके चले जाइए, फोर को आर एच एस पे लेके चले जाइए, सो that आपके पास में आ जाएगा x minus seven plus minus five into two जो कि हो जाएगा टेन। इस तरह से भाई फोर को आप जब एल एच एस से आर एच एस पे लेके जाएंगे तो वो माइनस का फोर हो जाना है, इधर एल एच एस का फोर है पे प्लस फोर है, उधर जाकर माइनस फोर हो जाना, तो x minus three minus four minus seven हो चुका, और फाइव रूट टू और ये भी रूट टू हो जाएगा बच्चों ये। और इस तरीके से आपके पास में टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी, एक बार आप प्लस ले लेंगे तो एक्स प्लस थ्री और एक बार आप माइनस ले लेंगे तो y equals to x minus seventeen, इस तरीके से ये आ जाएगी। अभी कब आई बच्चों, जब आपने m की वैल्यू प्लस वन ली, और फिर जब आप m की वैल्यू माइनस वन ले लेंगे तो आपके पास में दूसरी टेंजेंट आ जाएगी, भाई y plus four is equal to m की value minus one into x minus three plus minus five root two into under the root of one plus minus one का स्क्वायर, और, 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 और ये बच्चों माइनस एक्स प्लस थ्री और प्लस फोर से ये जाके उधर माइनस वन हो जाएगा, सो ये minus x minus one plus minus ten वही काम होगा, और इधर एल एच एस पर तो बचेगा y, और y is equal to कितना बच्चों माइनस एक्स प्लस नाइन, और y equal to minus x minus eleven. So these are two equations of tangents. ये आपके पास में बच्चों दो टेंजेंट की इक्वेशन आ चुकी हैं। We have got two tangents. आपके पास में आपने क्या करा बच्चों, आप शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन के फंडे से कर लीजिए, या फिर ये लाइन आपने मान ली, इसके सेंटर से डिस्टेंस को रेडियस के इक्वल कर दीजिए, उससे भी सी आ जाएगा, या फिर आप जो है दोनों लाइन की इक्वेशन, circle की इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लीजिए और डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर दीजिए, इस तरीके से भी काम हो जाएगा। So people, you people do not have a single method, you we can approach in many ways. मेरे ख्याल से शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन वाली मेथड पर ज़्यादा ध्यान दीजिए बच्चों, क्योंकि ये तरीका जो है आपको आगे भी काम देगा। अदरवाइज डिस्क्रिमिनेंट को जीरो करने वाला तरीका भी का-, काफ़ी कामगार होगा। सेंटर वाले डिस्टेंस, सेंटर से डिस्टेंस रेडियस के इक्वल छोटी है, लेकिन circle में ही काम करेगी। बहुत बार बोल चुका हूँ, अब तो सुन सुन कर भी आप बोर हो चुके होंगे बच्चों। और पिछला वाला जो सम हम लोगों ने किया था, मेरे ख्याल से वो फंडा भी क्लियर हो चुका होगा। हम लोग एक और सम उस पर कर लेते हैं जिससे थोड़ी सी हमारी कमांड हो जाएगी बच्चों। मैं आपको एक सिंपल सा क्वेश्चन दे रहा हूं, चलिए मैं इसे मिटा रहा हूं बच्चों। अब मिटाना शुरू कर ही दिया था मैंने, और अगर आपने कॉपी नहीं किया तो कॉपी कर सकते हैं। Determine equation of tangent, determine equation of tangent on following circle from point seven comma two.
Determine equation of tangent of following circle from point seven comma two कीजिएगा बच्चों। अब देखिए सेवन कॉमा टू जो है वो circle के बाहर है और वो कैसे मालूम पड़ रहा है, जब आप इस, अ, पॉइंट की circle के रिस्पेक्ट में पावर लेते हैं तो पावर आपको पॉजिटिव मिलेगी। एस वन जैसे हम बोलते हैं, एस वन की वैल्यू जो है वो seven square plus two square minus twenty five, which is obviously greater than 0. So I can conclude that the point is lying outside the circle, and if point is lying outside the circle, I will not be having a single tangent, I will be having couple of tangents. And let the equation of tangent is equals to y equals to mx plus minus, दोनों लेकर चलिए, a की वैल्यू circle की रेडियस जो है बच्चों वो 5 आपको नजर आ रही है और ये लीजिए ऐसा। And since that tangent is passing to point seven comma two, so seven comma two will be satisfying the equation. Seven comma two जो है बच्चों वो इसको सेटिस्फाई करेगा। तो सेटिस्फाई करा दिया आपने, ये लीजिए साहब। एंड देयर आफ्टर उसके बाद में आपने circle की इक्वेशन को उससे सेटिस्फाई कराया और सेटिस्फाई कराने के बाद में बच्चों आप सबको एक तरफ कर दीजिए, तो ये या फिर ये एक मिनट टू माइनस सेवन एम को आप एक तरफ कर दीजिए और बाद और ये plus minus five into under the root of one plus m square को एक तरफ कर दीजिए और फिर ये अब आप दोनों तरफ स्क्वायर कीजिए, स्क्वायर करेंगे तो four plus forty nine m square minus two two ज़ा फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट एम और फाइव का स्क्वायर बच्चों twenty five plus twenty five m square. अब जब आपने स्क्वायर कर दिया तो you won't be able to know that कि भैया ये प्लस फाइव वाले का स्क्वायर था, ये माइनस फाइव वाले का स्क्वायर था। स्क्वायर करने का यही लोचा होता है, इसीलिए अपने को प्लस माइनस दोनों लेकर चल लेना चाहिए। और उसके बाद में बच्चों 25 और ये कितना आएगा 24 M square minus twenty eight M, तो अपनी जगह पर रहा बच्चों, और साथ में बच्चों यहाँ पर आ जाएगा minus twenty one. Hope the quadratic equation which I formed is correct. यहाँ पर अपने पास में बच्चों जो है, अ, फोर्टी नाइन एम स्क्वायर में से ट्वेंटी फाइव एम स्क्वायर जाएंगे, ट्वेंटी फोर ही बचेगा, माइनस ट्वेंटी एट एम और साथ में कितना ट्वेंटी फाइव में से फोर जाएंगे बच्चों तो ट्वेंटी वन बचेगा, करेक्ट। अब now it has become a quadratic equation in m. Obviously you people will be having two values of m. आपके पास में m की दो वैल्यूज आएंगी, m की दो वैल्यूज जो आएंगी बच्चों वो आएंगी minus b plus minus under the root of b square minus four into a c, ये कुछ आएगा, और thereafter upon two into twenty four. अब आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा बच्चों। ऑब्वियसली आपके पास में जो है m की दो वैल्यूज आएंगी, दो वैल्यूज आना भी चाहिए because one value will belong to this tangent and one value will belong to this tangent. So ये m की वैल्यूज जो आएंगी बच्चों आप उनको यहाँ रख देंगे तो आपके पास में टेंजेंट की इक्वेशन आ जाएगी। पर उसमें फिर आपको ये देखना पड़ेगा कि सेवन कॉमा टू इन दोनों में से किसको सेटिस्फाई कर रहा है।
प्लस वाले को कर रहा है कि माइनस वाले को कर रहा है, वो काम मैं आपको दे रहा हूँ बच्चों, वो काम आप करके देखिएगा। अब चूंकि यहाँ पर दो टेंजेंट आएंगी क्योंकि पॉइंट सेवन कॉमा टू जो था वो बाहर था, पिछली बार eight comma minus three circle के बाहर था, लेकिन वो बाहर ऐसा था कि उसमें से एक टेंजेंट बिल्कुल पैरेलल थी वाई एक्सिस के, उसकी ग्रेडियंट इन्फिनिटी थी। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन फार्मूला या फैक्टराइजेशन मेथड, कुल मिलाकर आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स अगर निकालते हैं जनरलाइज किन्हीं मेथड से तो उसमें आपको इन्फिनिटी वाला रूट नहीं मिलता, वो आपको सोचना पड़ेगा कि अच्छा one tangent will be parallel to y axis as well.